गोड मॉर्निंग दियर इस्टुडेंट्स हम लोग टिक्नोमेक्रिक एक्वेशन चैप्टर पढ़ रहे हैं टिक्नोमेक्रिक एक्वेशन में मख्चुन हम लोग पेज 6 and 4 पेज पर एक्जम्पल अबर 8 करते हैं और इससे पहले की एक्वेशन करना दियतowej जैसा कि आपको पहले से भी पता है कि हम लोग सभी ऐसा काम करते हैं कि पहले टॉपिक के बारे में सब कुछ पढ़ लेते हैं फिर कुछ एक्जम्पल फिर कुछ एक्साइ़स के कोशण करानाते हुए सब काम कर लेते हैं पर अभी भी अगर आपका कुछ रह रहा हो पिछली एक्साइदों में तो आप भी मुझे बेद दीजें ठीक है वैसे मैंने कोशिश करिए और जो मैंने एक बार पेपर दिया था उसके कोश्चन भी मैं आपको लगा रहा हूं जलती ही उसका सलूशन पुरा बच्चो यह एक 4 sin square x उपर 2 1 है तो sin square x उपर 2 1 by 4 हो जाएगा 4 sin square x 1 है इस पर तो इसका जनरल सलूशन निकालना आए तो बच्चो जनरल सलूशन में यह होगा कि sin square x 1 by 4 है तो sin square x 1 by 2 का whole square हो जाएगा यहाँ पर यह काम नहीं करा जाएगा पस जो गलती होती है वो क्या होती है वो सुन लीजे बच्चों sin x उपर 2 लोग कर लेते हैं plus minus 1 by 2 और फिर minus हटा देते हैं अपने मन से या plus हटा देते हैं जो भी मन आता है वो कर लेते हैं मतलब उन्हें अपने काम से मतलब है बच्च कर लिया जाएगा और 1 by 2 sin में किसकी वैलू होती है? sin pi by 6 की वैलू बच्चों होती है यानि sin 30 degree गी और यह हो गया sin square x is उपर 2 sin square pi by 6 तो x is उपर 2 n pi plus minus pi by 6 हो जाएगा x is उपर 2 n pi plus minus pi by 6 कोई सा फार्मुला लगाया? sin square theta is उपर 2 sin square alpha then theta is उपर 2 n pi plus minus alpha अगर square वाला question है तो इ इदर ये वाला काम नहीं किया जाएगा इसका square करके angle लिखे sin square theta is उपर 2 sin square alpha का formula लगेगा और n belongs to it is a z अब यह आप बुक पर इस पर में चाहिएगा कि z लिखा है कि i लिखा है symbol z भी है और capital i भी है बच्चों ठीक है? अब जो इसका third part है उसमें कहा गया है तो बच्चों इसमें 10 square x हो जाएगा 1 by 3 opposite हो जाता है 10 square x 1 by 3 और 10 square x को 1 by root 3 का whole square कर लेंगे बच्चों और यह 10 square x 10 5 by 6 10 30 की value होती है 1 by root 3 और 10 square x equal to 10 square 5 by 6 हो जाएगा तो x equal to n 5 plus minus 5 by 6 क्या करना है पस यह ध्यान लखना है square वाले में इदर अंडर root न चड़ा दीजेगा ठीक है इसको आप 1 by 3 को 1 by root 3 का whole square 1 के 10 square x equal to 10 square alpha वाले formula 10 square theta is equal to 10 square alpha का formula लगाएंगे हम लोग theta is equal to n pi plus minus alpha बच्चों हो जाएगा यह है बच्चों मेंटर ठीक है तो यह आपको ध्यान से समझना और सोचना है कि square वाले question में कहीं पर कलती ना हो जाएग ठीक है और अब देखिए बच्चों आपके board पर जो example आ रहा है example number 10 वो कई मानों में अच्छा है तो आप अब देखिए example number 10 बच्चों आप हमारे पास example number 10 है और 10 में देखिए बच्चों यह कहा गया है example number 10 आपके book वे 2 possible x plus 3 sine x इस इस इपल टो 0 तो बच्चों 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 को क्या लिख लेंगे 1-sin square x plus 3 sin x तो से अंदर multiply हो जाएगा मैनस 2 sin square x plus 3 sine x plus 2 इस इस इपल टो 0 ठीक है बैच्चों अब ये हो जाएगा 2 sin square x minus 3 sin x minus 2 is equal to 0 minus 3 sin x को लिख लेंगे minus 4 sin x plus sin x minus 4 sin x plus sin x split of middle term split of middle term ये हो जाएगा आपका यहां पर split of middle term ये middle term को split कर दिया ये जैसे होता 2 x square minus 3 x minus 2 split of middle term minus 4 और 1 factor हो गए और बच्चों तब अच्छे जनल सलूशन निकालना है जनल सलूशन का मतलब है पहले मैं sin x की value निकालूंगा तो चाहें वो किसी भी method से निकालों आपको मेरी बात को factorization से निकलना या कोई भी और तरीके अपना के निकाले जाए वो practice आपको perfect बनाए कि 2 sin x common कर लिए sin x minus 2 बच्चेगा इन दोरों में 1 common sin x minus 2 sin x minus 2 common तो 2 sin x plus 1 बच जाएगा अब अच्छों 2 sin x plus 1 0 आए तो sin x is उपर 2 minus 1 by 2 हो जाएगा तो sin x is उपर 2 sin minus 5 by 6 हो जाएगा अब बुक में यहां पर एक मेंटर है मैं देख रहा हूँ कि बुक वालों ने इन्हों ने यहां पर वो एंगल लिखा है जो 7 5 by 6 210 डिगरी जो थर्ड कौडिनेट में पहुच जाता है बच्चों लेकिन हम आप से यह कहेंगे आप यहां पर वो वाला एंगल है जो माइनस 90 और प्लस 90 के बीच हो तब बढ़िया आए बहुत वाले केसमें मसेराइज नहीं कर पाएंगे जैसे साइन में जितने भी माइनस होंगे अगर माइनस 1 by 2 है तो माइनस यहां एड्जस्ट हो जाएगा क्या हो जा बच्चों और यह हो जाएगा एन पाइं प्लस माइनस 1 की पावर एंग माइनस 5 by 6 साइन थीटा इस उपर टू साइन अलपा तो थीटा इस उपर टू एन पाई प्लस माइनस 1 की पावर एंग अलफा और बुक वालों ने थर्ट पाटन वाला एंगल लिग दिया है और मैं प्लस का है तो लिख दीजे तो साइन और 10 के केस में तो हर बार आप 90 और माइनस 90 के बीच निकाल लेंगे जरूर एंगल लेकिन कॉस्ट के केस में आपको 90 से बढ़ा जाना पड़ेगा माइनस के केस में और कोई वहां पर चारा नहीं है एक छोटा सबसे छोटा एंगल रो अब देखिए ये बिल्कुल साही है ऐसा ही रही है जो मैं बता रहा हूं और अगर साइन एक्स माइनस दो धे रो है तो साइन के इस तू हो जा episode अब sin x to a data which is not possible क्यों not possible हमने आपको शुवात में बताया होगा कि sin theta की जो value है या sin x या की sin की जो value है वो 1 से बड़ी नहीं होती और minus 1 से छोटी नहीं होती sin theta lies between minus 1 to plus 1 sin theta minus 1 और plus 1 के बीच बच्चों क्या करता है lie करता है और उस condition में हमारे पास ये है कि ऐसा कोई भी x नहीं होगा जो sin x को 2 बना दे क्योंकि 1 से बड़ी value हो गई 1 से बड़ी हो और minus 1 से छोटी हो तो वो not possible लिख दिया जाएगा तो सिर्फ answer आया ये इसका meaning समझी है इसमें वो सारे एंगल बच्चों चुपे हुए हैं जो इस equation को satisfy करते हैं ये जो हमारी equation है इसको क्या करेंगे? satisfy करेंगे तो आपने ये बात हमारी समझी होगी मेरे ऐसी उमीद है ठीक है बच्चों? और मैं आपको आगे जो बताने जा रहा हूँ देखिए वो क्या बताने जा रहा हूँ हाजी, example number 11 आगया आपके board पर देखिए example number 11 में बच्चों क्या कहा गया है? कि cos 4x find a general solution for each of the following equation देखिए cos 4x is equal to cos 2x cos 4x is equal to between cos 2x तो थ्यांस है मेरी बास सुनिएगा general solution का मतलब है x की general value निकलनी है general value का मतलब है ये वाली, ये वाली n belongs to integer ये इसको ज़रा detail में समझे x की वो सारी values निकलनी है जो इसको satisfy करें यहां लगाने पर और यहां लगाने पर ये दोनों आपस में equal align better है ये कोई भी गलत value आनी नहीं चाहिए और सही value जानी नहीं चाहिए लेकर यहां पर 2th में बच्चों वो सारी element में बच्चों फुरा सा हमारे पर दिक्कत आ रही है और वो दिक्कत में एक question के आपको बताते हुए समझाऊंगा आपकी देखिए का क्या तिक्कत आएगी जैसे cos 4x is equal to cos 2x है x की value fine करनी है general आप इससे theta और इससे alpha लिए लिए cos theta is equal to cos alpha cos theta is equal to cos alpha then theta is equal to 2 and prime plus minus alpha पार भुला आपने सुन रखा है taking positive sign एक बार positive sign लेजे तो 4x is equal to 2 and prime plus 2x 2x इदार बेहते हैं 4x minus 2x 2x हो जाएगा तो यह 2 and pi हो जाएगा उसे 2 cancel तो x is equal to बच्चों n pi हो जाएगा very clear लेकिन अगर taking negative sign की बार की जाए तो 4x is equal to 2 and pi minus 2x 2x बच्चों इदर जाएगा तो 6x तो यह 2 and pi हो जाएगा तो यह n is equal to x is equal to 1 by 3 n pi हो जाएगा तो बच्चों यह हो जाएगा n belongs to z n क्या है integer है जितने भी बच्चों integer रखे जाएंगे इंडोनों value में वो सब given equation को satisfy करेंगे यही जनरल solution है जनरल मतलब infinite result escape होंगी गिंती नहीं हो पाएगी कुछ लोग कहते है finite होंगे finite का क्या सवाल है finite जब integer यह finite नहीं होता तो finite result कैसे होंगे लेकिन बच्चों देखे ज़रा यही है अगर मैं 2x को इदा में आता वो cos c minus cos d लगाता cos c minus cos d लगाने के बाद मेरे पास यह option होता कि cos 4x मैं आपको समझा दे रहा हूँ सारी बाते टिप तक जाएगे और यह हो जाएगा 2 sin c plus d upon 2 यानि 3x और sin c minus d upon 2 यानि minus का x फार्मूला आप लोग अगर अब लर्ड कर लिये हैं और कॉपी बना लिये हैं मेरी बाद माल लिये हैं तो बहुत ही अच्छी बात है बार-बार लेक्चर देने से और वो भी क्लास में होते तो बढ़िया था और बार-बार वीडियो में ये इतनी बात है करना तो फिर रुचित नहीं हो पाएगा देखिए यहां पर minus x आ गया लगा के देखिए वर्गुला कॉस्टी माल कॉस्टी का टू इदर चला गया और minus भी बाहर आ गया तो minus भी बच्चों चला गया sin 3x और और ये sin x इसका दूसरा method है तो यहां पर मैं आपको बता रहा हूं अगर sin 3x लिखा जाएगा if sin 3x इसका जाएगा then 3x इसका बच्चों हो जाएगा ठीक है क्या गरा मैंने cos 2x इदर ले गया cos c minus cos d cos sin c plus d upon 2 और sin d minus c upon 2 इसका जाएगा sin 3x 0 तो 3x 10y तो x is equal to n y by 3 बच्चों और if sin x is equal to 0 ले लिया जाए तो x is equal to बच्चों हो जाएगा n pi यहां से n pi by 3 आएगा और यहां से n pi ते कि से result आया लेकिन क्या होता है कभी-कभी यहां तो से भी result आया कभी-कभी results ठेखने में different हो जाते हैं और यह बात बहुत सारे लोगों को मेरी समझ में थोड़ी सी नहीं आती लेकिन जैसे ही मैं उन्हें एक example समझाता हूं फिर उनको मेरी बात सौंच में आने लगती है और आप camera man अपनी बात को सभी करते हुए कि यहां पर दिखाई हो बता रहा है कि ऐसा क्या होता है अगर आप method थोड़ा साथ change कर देंगे तो value देखने में different हुने लगेगी लेकिन जो उसमें n रखे जाएंगे तो उससे जो angle निकाले जाएंगे वो same आते जाएंगे और वो equation को satisfy करते जाएंगे बस आपको देखने में different लग रहा होगा यह मेरी बास से लोक satisfy नहीं होते और नहीं होते तो जब देखिए स्क्रीन पर आपके क्या आया आपके स्क्रीन पर आया example number 11 का second part बहुत कुछ बता के जाएगा बहुत कुछ बताने के लिए है cost 3x is equal to sin 2x general solution निकालना है देखिए एक method यह है कि यह cost theta और इसे cost में बदलके cost theta is equal to cost alpha का फार्वूना लगा लिए जाए यह method है उसरा method हम बात में चर्चा कर लेंगे cost 90 minus theta sin theta होता है बच्चों sin theta को क्या लिए जाएगा cost 90 minus theta बात देखिए अगर इदर से इदर जा सकते हैं तो इदर से इदर भी जा सकते हैं ठीक है cost theta is equal to cost alpha then theta is equal to 2 and pi plus minus alpha यही फार्वूला आप लोगाने सुना है getting positive sin 3x is equal to 2 and pi plus pi by 2 minus 2x 2x को इदर बेहते हैं यह 5x हो जाएगा और 5x हो जाने के बाद 5x की value निकाल नहीं गए 1 by 5 2 and pi plus pi by 2 और अगर negative sin लेंगे तो 3x is equal to 2 and pi minus pi by 2 minus 2x और बच्चों यह minus pi by 2 plus 2x और 2x 3x इदर आएगा तो 3x minus 2x x is equal to 2 and pi minus pi by 2 हो जाएगा अगर लगता है कि हमने जल्दी से बोला तो जब धीरे से सुनिए क्या बोला मैंने इदर cos था इदर sin था जाएगे एक बार negative sin लेके x की value निकाल ली एक इन शर्त एका राइड साइड में x नहीं होना चाहिए और अगर थीटा के टम में कोशन है तो राइड साइड में थीटा नहीं होना चाहिए बच्चों अब बच्चों इसका मैं आपको एक वो बात बताने जा रहा हूं तो मैं बोल रहा था कि अंसर देखने में different लगते हैं देखिए अगर मैं इसको यह लिख दू sin 2x is equal to cos 3x बच्चों तो कुछ घल्ती तो है नहीं बच्चों यह कि अगर यह कोशन भाई जी में यह लिखा हुआ होता तो गल्पी क्या होती है इसमें क्या करना होता बच्चों sin 2x is equal to इससे मैं लिख लेता अगर कोई इससे इधर ना लाके sin pi by 2 minus 3x लिख लेता sin 90 minus 3x लिख लेता क्योंकि sin 90 minus theta cos theta होता sin 90 minus theta कितना होता बच्चों cos theta होता sin 90 minus theta cos theta तो cos theta is equal to sin 90 minus theta इसा दोनों cos मना लिए जब दोनों sin मना लिए कोई गलती तो मैंने करी नहीं और जब करी नहीं तो यह theta is equal to alpha तो यह हो जाएगा बच्चों 2x is equal to n pi और plus minus 1 e power n pi by 2 minus 3x और अब हम लोग उलग के रह जाएगे थोड़ा सा देखें यह theta यह alpha n pi plus minus 1 e power n alpha 2x is equal to sin theta is equal to sin alpha x उदर नहीं रहना चाहिए x उदर ही दिखाना है बच्चों बस यहाँ पर थोड़ा सा फसेंगे हम लोग अब यह तभी इदर आएगा जब हम लिखेंगे when n is even अगर n even होगा तो n is equal to 2k हो जाएगा n यह तो even होगा यह odd होगा n अगर बच्चों indezer है तो यह तो even होगा यह odd होगा और तो कुछ हो नहीं सकता और अगर बच्चों even है तो यहाँ पर बच्चों 2X is equal to 2K5 और प्लस माइनस 1 की पावर 2K और यह हो जाएगा 5Y2 माइनस 3X हो जाएगा और बच्चों यहाँ पर माइनस 1 की पावर 2K प्लस हो जाएगी और फिर 3X सिधर आ जाएगा मेरा कहने का मतलब है n इंटीजर है तो सम्में लिखना है मैं दो आपको लिखना है कि n इंटीजर है एंटीजर है यह लाउस को जाएगी यह वैलू बच्चों क्या हो जाएगी बजाएगी तो टू एक्स उपन टू 2K पाइप फ़ाइब टू-3 एक्स-3 एदर वें देजे 5-X हो गया हूं और यह हो गया 2-K-5 प्लस पाइब दूढ़ बच्छों यहां 5 इसके अपान में आ जाएगा 1-2 यह वाला इंसार इसने मिलता हुआ है सब्सक्राइब अबंधार यहाँ क्या है के बीटीजर होगा यहां और यहां के एक बार लेंगे और चार्ट ये और जोगा और हो गजय लिए जबने के कर दिया जाएगा खरिब अब लेज़ाएं और में यहाँ पोड़ पिंगर Πोड़ ग्लुक्ल। अगर even value में one add कर दिया जाए तो यह हमेशा और value हो जाती है तो यह हो जाएगा बच्चो टू एक्स और इसे भी देखते हैं यह पिजरा स्क्रीन शॉट अपने पास रखिएगा और पाई प्लस माइनस 1 की पावर 2K प्लस 1 और बच्चों पाई तो यह हो जाएका तो यह हो जाएका जाएका फ्लस फिएक्स इदा वे गेंगे तो ना से यह विजर इसे रहे तो पढ़ली बात तो यहां पर हम लोग बहुत मुश्किलात में फज़ गए और्दू गवर्णन मुश्किलात में फज़ गए और ले लिया दूसरा वह एंसर देखने में एक से नहीं आ तो बढ़ ज़र यह रहता है कि अजर एक साइन है और जर्णर सलुशन निकालना है तो दोनों साइटों को कॉस में चेंट कर लेना बहतर होगा साइन को कॉस में ना की कॉस को साइन में दोनों तरीकर से मैंने दिखा दिया आपको कोई कन्फुजम नहीं रहना चाहिए बिल्कुल इसा लगना चाहिए कि हम लोग क्लास रूम में बेढ़े आपसमें डिस्क्षान कर रहे अगर ऐसा होता तब क्या होता ठीक है बच्चों तो हमने कॉस को साइन में कर दिया और यहां पर मुसीबत आई कि यह एक्स तभी तर आएगा जब यहां पर जो यह वैलू बच्चों दिखाई दे रही है यह वाली वैलू कि यह प्लस हो या माइनस हो वही करा या तो प्लस होगी या माइनस होगी एन इवन होगा या एन ओड होगा बच्चों ठीक है तो आपने पहरे वाले स्क्रिंशॉट और दूसरे वाले स्क्रिंशॉट से नूट करें नहीं से इसर ने यह भी समझाया था बढ़िया क्या रहेगा साइन को कॉस में करें इवन और का मैटर water तसेगा यह होगा यहां कि इसमें अगर आप और इदर न के आप दिसर लगत चलेंगे तो जो इसमें रखते चलेंगे वो satisfy करेंगी और सेम इधर के जो आएंगे वो ही इधर के आएंगे अब वो सब निकाले जाएंगे और देखे जाएंगे और वो तो हम लोगों को करना नहीं है मतलब सारे एंगल इधर भी आ जाएंगे जो इसको साटिस्फाइ करेंगे य। सारे एंगल नहीं निकालना है तो बच्चों अब जो आपका कलास वर का रहा है उससे करके मुझे जल्दी से भीजए बहुत कम लोग देते हैं अब बार बार हम आपसे क्या कहें चलिए आज के लिए ठेंक्यू बोलते हैं और आप एकसाइस के पुर्शन इसके करना शुरू कर दीजें जितने ज़्यादा हो जाएं उतने बढ़िया हैं